ताइम की इंपोर्टन्स को लेकर गोलमाल में वसूली भाई ने कहा है कि अबे जल्दी बोल कल सुभा पनवेल निकलना है टाइम से कहीं भी जाने आने में एक चीज है जो आपका साथ कभी नहीं छोड़ती और वो है आपकी कलाई पे बंधी घड़ी एक जमाने में घड़ी का इतना भौकाल रहता था कि कुछ लोग सिर्फ इसलिए बिहा करा लेते थे ताकि उन्हें दहीज में घड़ी मिल जाए और कई बार तो दहीज में घड़ी ना मिलने पे लड़के वाले प्याह तक तोड़ देते थे लेकिन हमेशा आपका साथ निभाने वाली रिस्ट वाच की बनने की शुरुआत कैसे हुई और कैसे देखते ही देखते हर इंडियन एंग्री यंग में से लेकर ओल्ड मैन तक की जिंदगी में ये ऐसे शामिल हो गई जैसे पान में कत था और बटर में चिकन बाबा आदम के जमाने में जब घड़ी नहीं हुआ करती थी तब लोग सूरज की मूव्मेंट को देखकर ही टाइम का अंदाजा लगाया करते थे जो कई बार गलत साबित भी हो जाता था लेकिन पंदरवी शताबदी से घड़ी बनाने की कोशिश में पहली बार चार चांद तब लगे जब सन 1868 में सूरिटजरलेंड में पहली बार रिस्ट वाच को बनाया गया अब बात करते हैं कि घड़ी बनती कैसे है रिस्ट वाच बनाने की शुरुवात होती है घड़ी के सबी 130 पार्ट के 3D मॉडल्स को तयार करके जिसके बाद स्टेललेस स्टील फ्रेम को पिगला कर CNC मशीन की मदद से तयार किया जाता है घड़ी का आउटर पार्ट यानि कि उसका साचा जब तक CNC मशीन घड़ी के outer part को बनाती है तब तक एक दूसरी मशीन में घड़ी के पट्टे को तयार किया जाता है जिसमें अगर पट्टा स्टील का है तो उसके कुछ पार्ट्स को हाथों से भी जोडा जाता है और अगर पट्टा लेदर का हुआ तो उसे मशीन से ही सिलने के बाद एक आटमेटिक बेलेन मशीन की मदद से पट्टे को सॉफ्ट किया जाता है ताकि आपकी नाजुक कलाई पे कोई खरूच ना पाए पट्टा चाहें स्टील का हो या लेदर का दोनों ही पट्टों के तयार हो जाने के बाद मशीन से उसकी स्ट्रेंथ और डिरिबिलिटी को चेक किया जाता है ऐसा करने के लिए स्ट्रेंथ मशीन में हर तरीके से उसे खीच तान करके उसकी मजबूती को चेक किया जाता है घड गड़ी का आउटर पार्ट और पट्टा बनाने के बाद तैयार किया जाता है घड़ी का डायल पैड जिसके बिना घड़ी मानो ऐसी है जैसे हीर बिना रांज़ा और रिमोटवा बिना फीके यानि कि एकदम लुल यहाँ भी फेक्ट्री वाले स्मार्ट वर्क करते हुए जह पर मशीन की मदद से ही नंबर्स को चापा जाता है जिसके बाद शुरू होता है असली हुनरबाजों का कमाल जो हाथों की मदद से लगबग 100 से ज्यादा घड़ी के पार्ट को डायल पैड के पिछले हिस्से में सेट करते हैं ये काम इतना बारीक और जिम्मेदारी भरा हो हो चुके होते हैं जिसे मशीन की मदद से ही एक सेम टाइम में तीनों काटों को डायल पैड पे जोड़ दिया जाता है घड़ी के आउटर फ्रेम और ये डायल पैड में लगबग 130 पार्ट को जोड़ने के बाद उसे लाया जाता है असेमले रूम में जहां रिस्ट वाच क उसकी आत्मा यानि घड़ी को उस पट्टे और बैटरी से जोड़ा जाता है घड़ी में बैटरी जोड़ने के बाद आप सोच रहे होंगे कि घड़ी आपकी कलाई पे सजने के लिए तयार है लेकिन ज़रा ठहरी है जनाब क्योंकि फैक्टरी में बनने वाली सभी घड़ी जहां से ये घड़िया आपके परसनेलिटी में चारचांद लगाने को तयार रहती हैं अब आप घड़ी के बारे में इतना कुछ जान ही चुके हैं तो बोनस के तौर पर ये भी जान लीजिए कि दुनिया की सबसे पुरानी घड़ियों के ब्रैंड्स में सुर्जेलेंड क ब्लैक पैन का नाम सबसे टॉप पे आता है क्योंकि 1735 में एक छोटे से कमरे में इस कमपनी की नीव जेहान जेक्स ब्लैक पैन ने रखी थी जिसके बाद से इसका नाम आज तक याद रखा गया है भारत की सबसे पुरानी घड़ियों में हम्टी अजंता और सोनाटा का ना लेकिन वक्त धीरे धीरे बदलता गया और मोटरोला कमपनी ने 3 अपराईल 1973 को बना डाला दुनिया का सबसे पहला मोबाइल फोन यानि मोटरोला डाइना TNC 8000X वक्त ऐसे ही बीचता रहा और 1993 में IBM ने लांच किया दुनिया का पहला स्मार्ट फोन और 2008 में भारत का पहला स्मार्ट वॉच लांच किया HTC ने जिससे कहीं न कहीं रिस्ट वॉच की डिमांड में थोड़ी बहुत गरावट जरूर आई जिससे कुछ लोगों को लगा कि रिस्ट वॉच अब खत्म होने की कागार पे आ जाएगी लेकिन उन्हें लोगों को कौन समझाएगा कि ये इं स्मार्ट वॉच के रूप में मर्केट में आके मानो सबसे यू कह रही थी क्या भी हम जिन्दा हैं लेकिन इस बार ये स्मार्ट वॉच अकेले नहीं आई थी ये साथ अपने लाई थी कॉलिंग की सुविधा, ब्लेड प्रेशर नापने की सुविधा, अपने हर्ट बीड, कैलेरी ये सब भी मापने की सुविधा, और कीमत इतनी निसस्ती कि आजकर इसे कोई भी खरीद सकता है, जिसकी वजह से देखते ही देखते, रिस्ट वॉच एक बार फिर हर कलाई पे अपना जलवा बिखेरने लगी, अगर आप कभी रिस्ट वॉच के दिवाने रहे हैं, तो हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं कि स्मार्ट वॉच और रिस्ट वॉच में आपको कौन सी घड़ी ज्यादा पसंद आती है, और जो भुकाल कभी नॉर्मल रिस्ट वॉच का था, वो कभी स्मार्ट वॉच का हुगा की नहीं, साथ ही अगर आप ये जानना चाहते हैं कि फैक्टरी में स्मार्ट वॉच कैसे बनाई जाती है, तो हमें कॉमेंट में, जरूर बताएं, हम आपके लिए एक वीडियो उस पर भी बनाएंगे, अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें, साथ ही अगर आप चैनल पर नहीं है तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना आप बिल्कुल न भूलें